Hello friends, welcome to my channel. मैं हूं नीलम। आज हम बनाएंगे Gud gatta, जिसको हम honeycombcandy भी बोलते हैं और ये हमारे बचपन की यादों से जुड़ी हुई कैंडी है। हमने बचपन में स्कूल के सामने मिलता हुआ इसको ज़रूर खाया है, सभी लोगों ने मोस्टली खाया है। तो चलिए देखते हैं, बचपन की यादें ताज़ा करते हैं और इसको हम बनाते हैं। बहुत सिंपल सी रेसिपी है। सबसे पहले मैंने 250 ग्राम गुड़ लिया है। ये नॉर्मल गुड़ है जो हम लोग घर में यूज़ करते हैं, कोई स्पेशल गुड़ नहीं है। एक टेबल स्पून शुगर लिया है, खाने वाला मीठा सोडा, और ये थोड़ी सी भुनी हुई मूंगफली है जो कि मैंने क्रश कर दी है। तो इसके लिए हमें पहले तो इतना सामान लगेगा। ये देखिए मूंगफली भुनी हुई है। इसके बाद में हमें जिस बर्तन में इसको सेट करना है उसमें हम थोड़ा सा घी लेंगे प्योर वाला, और इसको हम चारों तरफ से लगा देंगे थोड़ा सा डालकर। इससे क्या होगा, ये बर्तन ग्रीस हो जाएगा और जब हम Gud gatta बनाएंगे तो ये उसमें बर्तन में चिपकेगा नहीं। इस तरह से हम इसको चारों तरफ से घुमा घुमा कर अच्छे से मोटा मोटा घी लगा देते हैं। तो चलिए बर्तन भी तैयार कर लिया, इसको साइड में रखते हैं और अभी आगे का प्रोसेस देखते हैं क्या करना है। गैस ऑन करके मैंने कढ़ाई रख दी है, इसमें मैं डालूंगी शुगर। शुगर मैंने एक बड़ी चम्मच डाली है। शुगर डालने से क्या होगा, Gud gatta चिपकेगा नहीं दांतों में। अब थोड़ा सा पानी डाल देंगे, मुश्किल से दो चम्मच पानी डालना है और हम गुड़ डाल देंगे। इसके बाद में गैस का फ्लेम हम स्लो रखेंगे और स्लो पे रख के हम गुड़ को पिघलाएंगे। अगर आप छोटा करना चाहें तो छोटा कर दो, नहीं तो वो पिघलना तो है ही उसको, तो बड़ा होगा तो भी वो पिघल जाएगा। तो थोड़ी ही देर में गुड़ पिघल गया है और स्लो गैस पर हम इसको कंटिन्यू चलाते जाएंगे और पकाते जाएंगे। तो मैं आपको एक तरीका बता दूंगी किस तरह हमें पता है कि गुड़ हमारा अच्छे से हो गया है। तो थोड़ी थोड़ी देर में जब हमारा गुड़ कलर चेंज करेगा तो हम एक कटोरी में पानी ले लेंगे और उसमें हम थोड़े ड्रॉप्स को डालकर देखेंगे। तो अगर ये ड्रॉप टूटते हैं तो ठीक है, और अगर ये नहीं टूटते हैं तो हमें फिर वापस इसको और पकाना पड़ेगा। तो चलिए अभी ये देखिए इस तरह से खींच रहे हैं ना ये, तो मतलब अभी ये हुआ नहीं है, इसको और पकाना पड़ेगा। तो चलिए इसको मैंने और पका लिया है कुछ मिनट तक, और इसके बाद फिर हम पानी में डालकर इसको चेक करेंगे। तो देखिए अभी मैं इसको पानी में से निकाल कर चेक करती हूँ, तो ये अभी भी हुआ नहीं है, तो इसको अभी हमें और कुक करना पड़ेगा। ये प्रोसीजर हमको कई बार करना पड़ता है, क्योंकि एक बार अगर ये अच्छे से पक गया है, हमको जिस तरह का चाहिए, उसके बाद में हमें गैस तुरंत बंद करनी पड़ती है। तो चलिए अब हमने इसको तीसरी बार चेक करके देख लेते हैं।
ये देखिए आराम से ये टूट रहा है, मतलब एकदम कुरकुरा हो गया है ये। तो गैस अभी हम बंद करेंगे और इसमें हम आधी छोटी चम्मच खाने वाला सोडा डाल देंगे और इसको कंटिन्यू फटाफट चलाएंगे। और कंटिन्यू चलाने के बाद में जैसे ये फूल रहा है ना, ये जब फूला फूला रहेगा तभी हम इसको मोल्ड में शिफ्ट कर देंगे। तो इसको तुरंत लीजिए और मोल्ड में शिफ्ट कर दीजिए। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो फटाफट ये प्रोसीजर करना है, नहीं तो इसकी जो जाली है वो पड़ेगी नहीं फिर इसमें। तो ये देखिए मैंने इसको कर दिया है और उसके ऊपर से मूंगफली, वैसे तो इसमें बड़ी वाली सौंफ रहती वो भी डाली जाती है, पर मैं इसमें जानबूझ करके अवॉइड कर रही हूँ, सौंफ मैंने डाली नहीं। आप चाहिए तो बड़ी वाली सौंफ भी इसमें मिक्स कर सकते हैं। तो देखिए एकदम से ठंडा हो गया है, इसको एकदम से ठंडा किया है, किनारे भी छोड़ दिए हैं, नहीं तो आप चाकू से इस तरह से आप इसके किनारे भी छुड़ा सकते हैं। और इसको अभी हम उलट देंगे। ठंडा होने में टाइम लगता है, करीब आधा पौना घंटा लगा था ठंडा होने में। और इस तरह से आप इसको बर्तन को अगर थपथपाएंगे तो ये आराम से निकल आएगा। तो देखिए निकल गया है। और इसके बाद में मैं इसको सीधा कर देती हूँ। मतलब ये इतना सॉफ्ट बना है कि उठाने में ही टूट रहा है। ये देखिए मैंने उठाया तो टूट ही गया। तो चलिए अभी इसको मैं और तोड़ के आपको बता देती हूँ। देखिए इसमें किस तरह से जाली पड़ी है, इसीलिए इसको बोलते हैं honeycomb candy. मतलब ये मधुमक्खी के छत्ते जैसी अंदर से जाली पड़ती है इसमें। चूँकि क्वांटिटी में मैंने कम बनाया तो छोटी-छोटी जाली पड़ी है, नहीं तो बड़ी-बड़ी अगर आप ज़्यादा बनाएंगे क्वांटिटी में तो बड़ी-बड़ी जाली पड़ेगी। और ठंड के मौसम में Gud gatta खाने का तो मज़ा ही अलग रहता है, गुड़ फ़ायदा भी बहुत करता है। तो देखिए मैंने इस तरह से गुड़ गट्टे को तोड़ लिया है, बहुत सॉफ्ट है। मैं छोटे-छोटे पीस कर कर ही मोस्टली रख लेती हूँ, खाने में इजी रहता है। तो चलिए इसको एक बाउल में निकाल लेती हूँ। कैसी लगी रेसिपी comment करके बताइए, अपना फीडबैक मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिए। ठंडा होने के बाद इसको एयर टाइट कंटेनर में भर के रख लो, महीने भर तक ख़राब नहीं होता ये, आराम से खाते रहिए। आपको जब भी क्रेविंग हो मीठा खाने की, तो बचपन की याद आ गई ना। तो बचपन में मैंने तो बहुत स्कूल के बाहर ठेले वाले भैया से लेकर खाया है। तो चलिए मैंने इसको निकाल लिया है। इस तरह से आप इसको निकाल लीजिए। तो कितना मज़ेदार बना है ये, छोटे-छोटे पीस कर दिए हैं मैंने, ये देखिए। और बहुत सॉफ्ट है, बिल्कुल दांत में चिपकेगा भी नहीं, मतलब आराम से टूट भी रहा है, आराम से आप इसको खा सकते हैं। तो अब मैं आपसे मिलूंगी अपने नेक्स्ट वीडियो में अपनी एक नई रेसिपी के साथ। Thank you so much.